चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लाए हैं, जिसमें कुछ इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कोशिकांग जंतु तथा पादप कोशिका दोनों में पाया जाता है? इसका आंसर होगा कोशिका झिल्ली, जिसे हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं, यह पादप तथा जंतु दोनों कोशिकाओं में पाया जाता है। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो आप लोग याद रखिएगा। तारक काय, जो कि केवल जंतु कोशिका में पाया जाता है। नेक्स्ट है कोशिका भित्ति, यह केवल पादप कोशिका में पाई जाती है, जिसे सेल वाल कहते हैं। लवक, जिसे केवल पादप कोशिकाओं में पाया जाता है। इस पॉइंट को आप लोग नोट कर लीजिएगा और हमेशा याद रखिएगा। यह इम्पॉर्टेंट फैक्ट है जो इनसे रिलेटेड थे, इसलिए हम आपको बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूएनईपी, जिसे यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम कहा जाता है, इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यह केन्या देश के नैरोबी शहर में स्थित है। इससे रिलेटेड कुछ और मुख्य, जैसे आरबीआई, इसका मुख्यालय कहाँ है? तो आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में है। और डब्ल्यूडब्ल्यूएफ, जिसे वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड कहते हैं, इसका मुख्यालय ग्लैंड, जो कि स्विट्जरलैंड में स्थित है, स्थित है। यह कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, इसको आप लोग अपने कॉपी में साथ ही नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल का पहला गवर्नर कौन था? इसका आंसर होगा रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव को बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कहा जाता है। नेक्स्ट इससे रिलेटेड फैक्ट है, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल हेस्टिंग्स था। नेक्स्ट, भारत का पहला गवर्नर जनरल विलियम बेंटिंक थे। तो यह कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि गवर्नर और गवर्नर जनरल से संबंधित हैं कि बंगाल का पहला governor general Robert Clive, Bengal का पहला गवर्नर जनरल हेस्टिंग था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बचपन बचाओ आंदोलन। बचपन बचाओ आंदोलन का संबंध कैलाश सत्यार्थी से है। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट नोट, नर्मदा बचाओ आंदोलन जो कि नर्मदा नदी से संबंधित था, इससे संबंधित व्यक्ति हैं मेधा पाटेकर, जो कि नर्मदा नदी के आंदोलन में इसमें भाग ली थी। नेक्स्ट है चिपको आंदोलन, इसके प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा कहे जाते हैं। चिपको आंदोलन जो कि वर्तमान उत्तराखंड में हुआ था 1973 ईस्वी में। इसमें लोगों ने पेड़ से लिपटकर पेड़ों को बचाने की कवायद की थी। यह पर्यावरण का एक महत्वपूर्ण आंदोलन है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 44 का संबंध समान सिविल संहिता से है।
अनुच्छेद 48 ए जो कि पर्यावरण से संबंधित है। अनुच्छेद 50 कार्यपालिका तथा न्यायपालिका के पृथक्करण से संबंधित है। अनुच्छेद इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति और संबंध के बारे में बताया गया है। यह इम्पोर्टेंट आर्टिकल हैं जो कि एग्ज़ाम में अक्सर पूछे जाते रहते हैं, इनको आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्लैक पैगोडा जिसे कोणार्क का सूर्य मंदिर कहा जाता है, यह ओडिशा में स्थित है। कैलाश मंदिर जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। सबरीमाला का मंदिर यह केरल में स्थित है, जिसमें भगवान अय्यप्पा से संबंधित मूर्ति है। विरूपाक्ष का मंदिर यह कर्नाटक के हम्पी में स्थित है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण मंदिर है साउथ इंडिया का। ये साउथ इंडिया के जितने भी मंदिर हैं ये सब द्रविड़ शैली में बनाए गए हैं। इसी प्रकार अन्य वीडियोज पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करें। आप लोगों को जिस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, नेक्स्ट वीडियो उससे संबंधित मिल जाएंगे। Thanks for watching.